जो भी पदार्थ हमारे आसपास जो भी चीजें दिख रही हैं, जो भी पदार्थ दिख रहे हैं, उनकी सूक्ष्मतम इकाई जो है वो क्या होती है, परमाणु मानी जाती है। जो परमाणु होता है, जो सूक्ष्मतम इकाई है, क्या इससे छोटे कण, इससे इसको तोड़ा नहीं जा सकता है? क्या ये अविभाज्य है? लेकिन ये जो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है, ये हमारे परमाणु की संरचना बनाते कैसे हैं? तो माना यह जाता है कि जैसे ये नाभिक हो गया, ठीक है, और फिर नाभिक के चारों तरफ जो है वो इलेक्ट्रॉन जो है परमाणु के नाभिक के चारों तरफ जो है वो इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगा रहे हैं। हेलो दोस्तों, PW OnlyIAS के इस यूट्यूब चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है कि हम लोग इस वक्त science यानी कि विज्ञान की NCERT की सीरीज को कंप्लीट कर रहे हैं और तीन चैप्टर हमने नाइन्थ क्लास के कंप्लीट कर लिए हैं। आज क्लास नाइन्थ यानी कक्षा नौ के चैप्टर फोर को हम लोग डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे और इस चैप्टर का नाम है परमाणु की संरचना। परमाणु की संरचना। इससे पहले वाले जो चैप्टर था उसमें आपने अणु तथा परमाणुओं को पहचाना कि अणु क्या होते हैं, परमाणु क्या होते हैं। अब हम लोग परमाणु जो माना जाता है जितने भी पदार्थ होते हैं उन पदार्थों की जो सूक्ष्मतम इकाई है, ठीक है, उसके बारे में, उसकी संरचना कैसी होती है उसके बारे में यहां पर पढ़ेंगे। अगर इससे पहले की क्लासेस आपने नहीं करी हैं तो उसे जरूर कर लीजिए। बहुत ही डिटेल में हम लोगों ने NCERT के उस चैप्टर को यहां पर डिस्कस किया है, बहुत ही शानदार तरीके से वो डिस्कशन हुआ है। उस चैप्टर्स को जरूर आप लोग पहले वाले चैप्टर्स को जरूर कंप्लीट कर लीजिए। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये मेरे टेलीग्राम चैनल का बार कोड है जिसको आप स्कैन करके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके अंदर मैं बहुत सारी चीजें जो है वो शेयर करता रहता हूं, बहुत सारे स्टडी मटेरियल को शेयर करता रहता हूं, साथ ही साथ आप लोगों के सवालों के बहुत सारे जवाब भी मैं देने की कोशिश करता हूं। तो इस टेलीग्राम, मेरे इस टेलीग्राम चैनल को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए, जो आपके लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होगा। फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं अध्याय चार की तरफ, जिसका नाम है परमाणु की संरचना। जैसे मैंने पहले भी बताया है, structure of atom. अब भाई मैं, जैसे कि बात पहले से ही मैंने बता दी कि अभी तक मैं ये था कि जो भी पदार्थ हमारे आसपास जो भी चीजें दिख रही हैं, जो भी पदार्थ दिख रहे हैं, उनकी सूक्ष्मतम इकाई जो है वो क्या होती है, परमाणु मानी जाती है। तो बहुत सारे जब इस परमाणु ये बात खोजी गई आज से आ, कई सदी पहले जब ये बातें खोजी गई कि सूक्ष्मतम जो इकाई होती है वो परमाणु कहलाती है, तो बहुत सारे वैज्ञानिकों के दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस उठे, बहुत सारे सवाल उठे। अब वो सवाल क्या थे? वो सवाल ये थे कि भाई ये जो हमें परमाणु, जो जिसे हमने कहा है कि किसी भी पदार्थ की सूक्ष्मतम इकाई जो है वो परमाणु होती है, क्या ये सूक्ष्मतम इकाई पूर्ण रूप से पूर्ण रूप से है या ये भी किन्हीं छोटे छोटे कणों से मिलकर बनती है? मतलब ये सवाल उठा कि क्या ये अविभाज्य है, यानी ये जो परमाणु होता है, जो सूक्ष्मतम इकाई है, क्या इससे छोटे कण इससे इसको तोड़ा नहीं जा सकता है? क्या ये अविभाज्य है? क्या ये पूर्ण इकाई है? तो इस इस तरीके के सवाल उठे। इसके अलावा ये माना गया कि जितने भी आपको परमाणु दिखते हैं, जो अलग अलग पदार्थों के परमाणु दिखते हैं, उनके अलग अलग प्रॉपर्टीज यानी कि उनकी अलग अलग जो है वो कह सकते हैं कि वो एक दूसरे से भिन्न होते एक दूसरे से भिन्न होते हैं, यानी कि दो परमाणु अगर अलग अलग पदार्थों के हैं तो वो एक दूसरे से भिन्न होते हैं। अगर भिन्न होते हैं तो क्यों होते हैं? तो इस तरीके के जो सवाल थे वो वैज्ञानिकों के मन में आते गए आते गए। अब इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढना वैज्ञानिकों ने शुरू किया, तब यह पता चला कि परमाणु तो सूक्ष्मतम इकाई है, लेकिन परमाणु भी अविभाज्य नहीं है। परमाणु भी कुछ छोटे छोटे कणों से मिलकर बना हुआ है। ऐसा नहीं कि वही वो पूर्ण इकाई है, बल्कि वो उससे उससे भी छोटे छोटे कण होते हैं जिनसे मिलकर ये परमाणु की संरचना बनी हुई है। अब वो कण कौन कौन से होते हैं, उसी को हम लोगों ने यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर बहुत ही डिटेल में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो पहले जो क्वेश्चन उठे वो क्या थे कि किसी एक तत्व का परमाणु दूसरे तत्व के परमाणु से भिन्न क्यों होता है, क्या परमाणु वास्तव में अविभाज्य होते हैं? जो क्वेश्चन मैंने आपको पहले बताया वैसा ही क्वेश्चन जो है वैज्ञानिकों के मन में उस वक्त उठा। तो उन्हीं सवालों के जवाब ढूंढते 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 फिर वैज्ञानिकों को यह बात पता चली कि भैया परमाणु जो होता है वो ऐसा नहीं है कि अविभाज्य है, बल्कि परमाणु भी छोटी छोटी इकाइयों से मिलकर छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है और उन उन छोटे छोटे कणों को हमने नाम दिया अवपरमाणु कण। क्या नाम दिया? अवपरमाणु कण के नाम से हम जानते गए। और फिर बहुत सारे वैज्ञानिकों ने अपना अपना योगदान दिया और अवपरमाणु कणों के बारे में खोजबीन शुरू हुई और फिर तीन मुख्य जो है अवपरमाणु कणों की खोज हुई, जिनका नाम था इलेक्ट्रॉन, जिसका नाम आपने पहले भी सुना होगा, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। यानी माना ये ये बाद में बहुत सारा रिसर्च करने के बाद, बहुत सारा अनुसंधान करने के बाद वैज्ञानिकों ने पता लगाया कि जो परमाणु होता है वो तीन मुख्य कणों से मिलकर बना होता है। एक कहलाता है इलेक्ट्रॉन, दूसरा कहलाता है प्रोटॉन और तीसरा कहलाता है न्यूट्रॉन कहलाता है। ठीक है, तो सबसे पहले जो है वो इलेक्ट्रॉन की खोज की गई। जब इलेक्ट्रॉन की खोज की गई तो इलेक्ट्रॉन जो है उसको आ, किसने खोजा था? उसको खोजा था जे जे थॉमसन ने खोजा था। फिर उसके बाद बाद में जो है वो प्रोटॉन की खोज की गई। प्रोटॉन का पहले ही कैनाल रे के रूप में हो चुकी थी खोज, लेकिन बाद में स्पष्ट रूप से बात पता जो चली वो बाद में पता चली प्रोटॉन की खोज के प्रोटॉन के बारे में बहुत सारी जानकारी मिली और प्रोटॉन के बारे में जो जानकारी इकट्ठा की गई या प्रोटॉन की जो खोज की वो की, की थी वैज्ञानिक ई गोल्डस्टीन ने। ठीक है, ई गोल्डस्टीन ने की थी। तो दो दो अपरमाणुक कणों के बारे में पता लगा लिया गया। किसके बारे में? इलेक्ट्रॉन के बारे में पता लगा लिया गया और और प्रोटॉन के बारे में पता लगा लिया गया। अब ये माना गया कि ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये भी बात पता लगी, पता की गई कि ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये ऋण आवेशित होते हैं और ये जो प्रोटॉन होते हैं यानी कि दूसरा जो अपरमाणु कण है वो क्या होता है?
वो जो है वो पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी कि धन आवेशित होता है, ठीक है, धन आवेशित होता है, ठीक है। तो अब ये दो चीजों की बात पता चल गई। अब आगे बात हुई कि भैया ये जो प्रोटॉन है और इलेक्ट्रॉन है, इनके बारे में पता तो चल गया, लेकिन ये जो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है, ये हमारे परमाणु की संरचना बनाते कैसे हैं? तो सवाल ये उठा, भाई ये तो पता चल गया कि परमाणु जो है वो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन से बने हुए हैं। अभी तक न्यूट्रॉन की खोज नहीं हुई थी, न्यूट्रॉन की खोज बाद में हुई, ठीक है। तो पहले ये बात पता चल गई कि प्रोटॉन की से बने होते हैं और इलेक्ट्रॉन से बने होते हैं, लेकिन ये प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन जो है वो हमारी परमाणु के में कहां व्यवस्थित होते हैं, कहां पर ये मौजूद होते हैं, कैसे इनकी संरचना बनी होती है? क्योंकि आंखों से, खुली आंखों से तो आप परमाणु को देख नहीं सकते थे, उसको देखने के लिए तो बड़ी आ, मतलब ऐसी सूक्ष्मदर्शी, एक ऐसे सूक्ष्मदर्शी की जरूरत थी जो कि उस समय थी नहीं, एग्जिस्ट नहीं करती थी। तो इस बात का पता लगाया जाना शुरू हुआ कि भाई ये जो प्रोटॉन है, इलेक्ट्रॉन है, ये किस तरीके से व्यवस्थित होते हैं हमारे एटम को, एटम के अंदर, यानी कि परमाणु के अंदर। तो बाद में तो कई वैज्ञानिकों ने इस पर अपने परमाणु मॉडल दिए, यानी परमाणु मॉडल का मतलब ये होता है कि परमाणु की संरचना आखिरकार ऐसी होगी, कल्पना की गई, अपने कुछ एक्सपेरिमेंट थे, कुछ अनुसंधान थे, उससे उन्होंने परमाणु का मॉडल दिया कि परमाणु असल में ऐसा दिखता होगा, ठीक है, क्योंकि नंगी आंखों से तो नहीं देख सकते थे। तो एक एक अपने एक्सपेरिमेंट किया और अपनी एक्सपेरिमेंट किया, तो उस आधार पर इन्होंने कहा कि परमाणु कुछ इस तरीके से दिखता होगा। तो सबसे पहले जो सबसे मशहूर थी वो थी टॉमसन का परमाणु मॉडल। तो टॉमसन के परमाणु मॉडल में यह कहा गया कि भाई कैसे दिखता होगा, तो टॉमसन साहब ने यह बताया कि असल में यह बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे कि केक आपने रख लिया, केक आप सबने देखा है, तो केक के अंदर अगर आपने देखी होगी चेरीज लगा दी जाती हैं, छोटी छोटी चेरीज, केक, केक को सजाने के लिए छोटी छोटी चेरीज लगा दी जाती हैं। तो यह माना गया कि इस परमाणु के अंदर, ठीक है, परमाणु जो होता है, यहां पे उसको कहा गया कि टॉमसन ने परमाणु की संरचना से संबंधित एक मॉडल प्रस्तुत किया जो क्रिसमस केक की तरह था। इनके अनुसार परमाणु एक धन आवेशित गोला था जिसमें इलेक्ट्रॉन क्रिसमस केक में लगे सूखे मेवों की तरह थे। तो आप ए, तो इन्होंने क्या माना कि ये पूरा का पूरा धनावेशित है, यानी कि पूरा का पूरा परमाणु जो है वो आधार बनाता है और ये धन ये धनावेशित है और इलेक्ट्रॉन इसके अंदर चेरीज की तरह से या सूखे मेवे जैसे उसके अंदर लगा दिए जाते हैं, उस तरीके से मौजूद था। कभी कभी यह भी कहा गया कि ये उस तरीके से कुछ है जैसे कि आप लोग देखते हैं, तरबूज देखते हैं, जैसे तरबूज आप देखते हैं तो तरबूज तरबूज इस तरह से देखते हैं, तरबूज की एक फांक फांक देखते हैं तो तरबूज में छोटी छोटी जो काली काली उसकी बीज मौजूद होते हैं, तो बीज की तरीके से इलेक्ट्रॉन इसके अंदर मौजूद है, यानी कि तरबूज जो है वो क्या है, तरबूज क्या है, परमाणु है, और उसके अंदर जो बीज मौजूद है वो इलेक्ट्रॉन उसी तरीके से व्यवस्थित है पूरे के पूरे परमाणु के अंदर, ठीक है। तो वही बात यहां पर बताई गई कि टॉमसन ने परमाणुओं की संरचना से संबंधित एक मॉडल प्रस्तुत किया जो क्रिसमस केक की तरह था। इनके अनुसार परमाणु एक धनावेशित गोला था जिसमें इलेक्ट्रॉन क्रिसमस केक में लगे सूखे मेवे की तरह रहते हैं। तरबूज का भी उदाहरण भी ले सकते हैं जिसके अनुसार परमाणु में धनावेश धन आवेशित तरबूज के खाने वाले प-, अ, मतलब वही कि उनमें बीज के तरीके से मौजूद था, क-, क्या आपके इलेक्ट्रॉन्स मौजूद थे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स मौजूद थे। अब माम-, मामला यहां पर आया कि थॉमसन ने प्रस्तावित क्या किया, प्रस्तावित ये किया कि परमाणु धन आवेशित गोले का बना होता है और इलेक्ट्रॉन उसमें धंसे होते हैं। ये बात उन्होंने की, जैसे वो केक वाली बात हुई थी। फिर ऋणात्मक और धनात्मक आवेश परिमाण में समान होते हैं, इसलिए परमाणु वैद्युतीय रूप से उदासीन होते हैं, ठीक है। ऋणात्मक और धनात्मक आवेश क्योंकि समान होते हैं, उनका परिमाण समान होता है, यानी कि दोनों एक दूसरे को, अ, नलीफाई कर देते हैं, इक्वल होते हैं, तो इसलिए परमाणु वैद्युतीय रूप से उदासीन होते हैं। ये बात थॉमसन ने अपने मॉडल में बताई। तो थॉमसन का मॉडल क्या कहता था कि भाई एक केक, एक केक है और वो, अ, केक है और क्रिसमस केक है और उसके अंदर जो है वो इलेक्ट्रॉन जो है वो मौजूद हैं, जैसे चेरीज होती हैं या सूखे मोए हुए उसके अंदर लगे होते हैं सज-, सजाने के लिए, उसी तरह मौजूद होते हैं। तो उसी चीज को थॉमसन ने मॉडल में, अपने मॉडल में प्रस्तावित किया। लेकिन बाद में इस पर बहुत सारे सवाल उठने लगे और फिर बाद में जो है फिर इस मॉडल को जो है वो नकार दिया गया। फिर इनके नकारने के बाद जो है मॉडल आया, आ, मॉडल आया जो, आ, इस तरीके से रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल आया, ठीक है। किसका मॉडल आया? रदरफोर्ड। रदरफोर्ड दूसरे वैज्ञानिक थे, उनका परमाणु मॉडल आया कि भाई विज्ञान, ये हमारा जो परमाणु होता है कैसे दिखता है। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने क्या कहा कि परमाणु का केंद्र धनावेशित होता है जिसे नाभिक कहा जाता है। एक परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान नाभिक में मौजूद होता है। तो इन्होंने कहा, किसने कहा? रदरफोर्ड साहब ने। अब रदरफोर्ड ने अपना मॉडल दिया, यानी अपनी संरचना बताई कि नहीं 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 भाई, तो तुम्हारा जो मॉडल था वो सही नहीं था, हम जो मॉडल बता रहे हैं वो सही है, ऐसा दिखता होगा परमाणु। तो उसमें बताया कि परमाणु जो है, परमाणु के बीच में, ठीक है, बीच में नाभिक होता है और ये जो नाभिक होता है ये धन आवेशित होता है, धन आवेशित होता है और इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रॉन जो कि ऋणावेशित होते हैं, ठीक है, ऋणावेशित होते हैं। तो ये बात किसने बताई थी? रदरफोर्ड ने बताई थी, ठीक है, रदरफोर्ड ने बताई थी। और ये भी कहा कि जितना भी द्रव्यमान, किसी भी परमाणु का जो भी द्रव्यमान होता है उसके नाभिक के अंदर निहित होता है, यानी उसी के अंदर मौजूद होता है, सारा का सारा द्रव्यमान जो है वो नाभिक में ही मौजूद होता है। तो परमाणु का केंद्र धनावेशित होता है जिसे नाभिक कहा जाता है। एक परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान नाभिक में होता है, ठीक है। फिर इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वर्तुला, वर्तुलाकार मार्ग में चक्कर लगाते हैं, मैंने वो बात आपको बता दी। नाभिक का आकार परमाणु के आकार की तुलना में काफी कम होता है, ठीक है। तो नाभिक का आकार, आकार परमाणु की तुलना में, तुलना में नाभिक का जो आकार है वो परमाणु की तुलना में बहुत कम होता है, लेकिन जितना भी द्रव्यमान होता है वो सब उसी के अंदर निहित होता है, ठीक है, निहित होता है। तो ये, अ, जो, अ, बात बताई किसने बताई? रदरफोर्ड ने अपने परमाणु मॉडल के आधार पर बताई। अब इसमें बहुत सारी कमियां आई कि भाई सबसे बड़ी कमी तो ये आई कि ये जो इलेक्ट्रॉन है, जब इस नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगाएंगे तो धीरे-धीरे अपनी एनर्जी लॉस करेंगे, ठीक है, एनर्जी लॉस करेंगे, एनर्जी लॉस करेंगे और एक वक्त ऐसा आएगा कि ये आकर इसी के अंदर नाभिक के अंदर कोलैप्स होकर खत्म हो जाएंगे, ठीक है, खत्म हो जाएंगे। तो ये कैसे हो सकता है, अगर सारे इलेक्ट्रॉन आके गिर के नाभिक में कोलैप्स कर गए, यानी कि उसी के अंदर गिर गए, तो फिर तो फिर परमाणु का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। एक बहुत बड़ी समस्या उत्पन्न हो गई। तो क्या किया जाए, तो फिर इसको करेक्ट किया बोर ने, ठीक है, बोर ने अपने परमाणविक मॉडल को दिया, ठीक है, बोर ने परमाणविक मॉडल के दिया। उन्होंने कहा कि भाई ऐसा नहीं है, सही बात है, रदरफोर्ड साहब सही बोल रहे थे कि एक नाभिक होता है, नाभिक के चारों तरफ जो है वो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, बात बिल्कुल उनकी सही है, लेकिन वो जो चक्कर लगाते हैं वो ऐसे मुक्त अवस्था में चक्कर नहीं लगाते कि कहीं पर इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, इस तरीके से चक्कर नहीं लगाते, अपनी मन मर्जी के नहीं है, बल्कि ये जो है एक कह सकते हैं एक ऑर्बिट है, एक कक्षा है, ठीक है। जिस तरीके से आपने देखा कि सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी है, मंगल है, सारे ग्रह जो हैं वो अपनी अपनी नियत कक्षा में चक्कर लगाते रहते हैं, वैसे ही एक नाभिक के चारों तरफ नियत कक्षाओं में, ठीक है, नाभिक के चारों तरफ नियत कक्षाओं में ही इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। ऐसा किसने बताया, बोर ने बताया। तो यही बात यहां पर कही गई कि वर्तुलाकार मार्ग में चक्कन करते हुए इलेक्ट्रॉन का स्थायी हो पाना संभावित नहीं है। कोई भी आवेशित कण गोलाकार कक्ष में त्वरित होगा, त्वरण के दौरान आवेशित कणों से ऊर्जा का विकिरण होगा। इस प्रकार स्थायी कक्ष में घूमता हुआ इलेक्ट्रॉन अपनी ऊर्जा विकिरित करेगा और नाभिक से टकरा जाएगा। जो बात मैंने पहले बताई वही मैं लाइन टू लाइन NCERT बताता चल रहा हूं। पहले बात आपको समझा दिया, अब इस, वही NCERT में भी यही बात लिखी हुई है, लाइन टू लाइन आप इस चीज को पढ़ सकते हैं। ऐसा होता तो परमाणु अस्थिर हो जाता, जबकि हम जानते हैं कि परमाणु स्थायी होते हैं। अब बोर का परमाणु मॉडल ने क्या कहा कि रदरफोर्ड के मॉडल पर उठी आपत्तियों को दूर करने के लिए नील्स बोर ने परमाणु की संरचना के बारे में ऐसी सी बातें कही और उन्होंने बताया कि एक नियत कक्षा में, ठीक है, एक नियत कक्षा में ही वो चक्कर लगाते हैं। तो ये जो कक्षाएं हैं इनको नाम दे दिया गया। किसने नाम दिया, बोर ने कहा, कहा कि ऐसा नहीं कि मुक्त अवस्था में चक्कर लगा रहे हैं, टहल रहे हैं, कोई किसी इलेक्ट्रॉन, कोई इलेक्ट्रॉन कहीं पर भी चक्कर लगा के चला रहा है, ऐसा नहीं होगा, बल्कि इलेक्ट्रॉन जो है वो नियत कक्षा में चक्कर लगा रहे हैं और उन कक्षाओं का नाम इन्होंने दे दिया। जैसे ये नाभिक हो गया, ये नाभिक हो गया, और इसके बाहर की इसकी जो पहली कक्षा हो गई उसको कक्षा के कह, कह दिया गया, दूसरी कक्षा को एल कह दिया गया, तीसरी कक्षा को एम कह दिया गया, चौथी कक्षा को एन कह दिया गया, और इस तरीके से कक्षाओं के नाम दे दिए इन्होंने, ठीक है, इन कक्षाओं के नाम दे दिया, या कोश इन्हें कह दिया, या कक्षाएं इनको नाम दे दिया। तो पहली कक्षा को के, दूसरी कक्षा को एल, फिर एम, फिर एन, इस तरीके से नाम दे दिया गया। अब यह बताया गया कि इसी के अंदर जो है वो ये चक्कर लगाते रहते हैं, मतलब कि ये सारे के सारे जो है वो कक्षा इस, इस कक्षा के अंदर जब चक्कर लगाएंगे तो क्या होगा, अपनी ही कक्षा में मेंटेन रहेंगे, वो नाभिक से टकराकर टकरा, टकराएंगे नहीं, ठीक है, और परमाणु को अस्थायी नहीं बनाएंगे। तो ये बात किसने बताई, बोर ने बताई, ठीक है, बोर ने बता दी भाई, ठीक है। अब मामला यहां पर आ जाता है कि फिर उसके बाद फिर आ जाता है कि ये हाँ एक चीज और समझ लीजिए जिसको मैं समझा दूं जो आगे बताया गया। अब मामला यहां पर आ जाता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो ये माना गया कि ये जो ये मान लीजिए कि नाभिक हो गया, यानी कि आपका न्यूक्लियस हो गया, नाभिक हो गया, इसके चारों तरफ के एल एम एन जो कक्षाएं उनके अंदर ये चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है, चक्कर लगा रहे हैं। तो एक फॉर्मूला उन्होंने दिया, ठीक है, एक फॉर्मूला दिया गया बाद में कि आखिर कितने इलेक्ट्रॉन, ये भी तो भाई डिसाइड करना पड़ेगा कि आखिर कितने इलेक्ट्रॉन जो हैं नाभिक है, नाभिक के चारों तरफ एक जो है वो फिक्स जो है वो ऑर्बिट है, यानी कि एक नियत कक्षा है, उसी नियत कक्षा में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं। अब इलेक्ट्रॉन जितने भी मौजूद हैं वो किस हिसाब से बटेंगे, यानी कि किस हिसाब से हर कक्षा में मौजूद होंगे। ऐसा तो है नहीं कि सारी की सारी पहली कक्षा में हो जाए या सारी की सारी जो है बाहरी कक्षा में हो जाए, ऐसा तो नहीं हो सकता है। कुछ ना कुछ ऐसा नियम होगा जिसके आधार पर नियत कक्षा में नियत इलेक्ट्रॉन यानी कि फिक्स इलेक्ट्रॉन ही चक्कर लगाते होंगे, उससे ज्यादा जो है वो इलेक्ट्रॉन चक्कर नहीं लगा सकते होंगे। तो बात यहां पर एक फॉर्मूले से, तो ये बात हुई कि ये जो नियत कक्षाएं हैं इनमें कितने फिक्स इलेक्ट्रॉन यानी कि मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन इसके अंदर चक्कर लगा सकते हैं एक एक नियत कक्षा के अंदर, तो उसका एक फॉर्मूला दिया गया जिसका नाम था टू एन स्क्वायर, ठीक है, टू एन स्क्वायर। अब एन क्या था? कक्षा का नंबर था, यानी कि नाभिक के नाभिक के इधर की तरफ अगर देखी जाए तो ये पहली कक्षा होगी, फिर ये दूसरी कक्षा होगी, फिर इसके बाहर अगर कोई कक्षा होगी तो ये तीसरी कक्षा होगी। तो एन जो है वो कक्षा का नंबर है, तो टू एन स्क्वायर का का फॉर्मूला दिया गया, यानी टू यानी पहली कक्षा है तो ये हो जाएगा दो, यानी कि इस तरीके से नियत कक्षा के अंदर यानी पहली कक्षा के अंदर मैक्सिमम यानी अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा सकते हैं तो वो होंगे दो हो जाएंगे। अगर दूसरी कक्षा होगी, ठीक है, दो दूसरी कक्षा होगी तो ऐसी कंडीशन में क्या हो जाएगा, टू एन स्क्वायर के हिसाब से दूसरी कक्षा में तो ये हो जाएगा आठ हो जाएंगे। तो मतलब ये हो गया कि अगर पहली कक्षा होगी यानी ये वाली के वाली कक्षा होगी, इसमें मैक्सिमम अधिकतम जो है दो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा सकते हैं। दूसरी जो कक्षा है जिसे एल कहा गया उसके अंदर आठ इलेक्ट्रॉन चक्कर मैक्सिमम लगा सकते हैं। तीसरी कक्षा जो है वो मान लीजिए के एल एम एम हो गई, तो तीसरी कक्षा के अंदर टू एन स्क्वायर के हिसाब से जो है वो अठारह इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा सकते हैं मैक्सिमम। इस तरीके से कक्षाओं में यह बात पता लगा दी गई कि जितनी कक्षाएं हैं, ठीक है, उन सारी कक्षाओं में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इतने ही हो सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं हो सकते हैं, ठीक है, इससे ज्यादा नहीं हो सकते हैं। हाँ, अगर तीसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाए तो चौथी कक्षा शुरू की जा सकती है, ऐसा माना जा सकता है, लेकिन यह नहीं कि अठारह कंप्लीट ही हो जाए तभी यह शुरू की जा सकती है, ठीक है। तो बात यहां पर हो गई। तो इस तरीके से इस फॉर्मूले से पता यह लगाया गया कि पहली कक्षा में ये फिक्स इतने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, दूसरे में इतने हो सकते हैं, तीसरे में इतने हो सकते हैं, चौथे में फिर इसी तरीके से टू एन स्क्वायर के हिसाब से आप निकाल लीजिए कि उस हिसाब से उतने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स चक्कर लगा सकते हैं। तो पहले यह बताया गया भैया नाभिक होता है, नाभिक के चारों तरफ, फिर से मैं एक बार रिवाइज कर दूं, नाभिक के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। फिर उसमें करेक्ट किया गया कि कहीं पर भी नहीं चक्कर लगाते रहते हैं, एक फिक्स कक्षा होती है, एक नियत कक्षा होती है, उसमें चक्कर लगाते हैं। फिर यह हुआ कि नियत कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम चक्कर लगा सकते हैं, तो ये फॉर्मूला आया टू एन स्क्वायर। तो होप कि ये बात आप लोगों को 100 परसेंट स्पष्ट हो गई होगी। तो पहला कैसा परमाणु दिखता है, ये बात क्लियर हो गई कि नाभिक बीच में होता है, चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। फिर बाद में पता लगा कि चक्कर जो लगाते हैं वो कक्षाओं में लगाते हैं, फिर कक्षाओं में मैक्सिमम यानी कि अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा सकते हैं, वो बात आप लोगों को स्पष्ट हो गई होगी, बिल्कुल क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब ये बात समझ में आ गई होगी। तो ये ये चीज यहाँ पर इसी चीज में यहाँ पर इसी स्कीम के हिसाब से यहाँ पे बता दिया गया, ठीक है। अब बात फिर बाद में एक और इलेक्ट्रॉन, एक और अपरमाणु संरचना की खोज हुई, अपरमाणु कण की खोज हुई जिसे न्यूट्रॉन कहा गया। तो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन तो मैंने पहले ही बता दिया, ठीक है। फिर न्यूट्रॉन की खोज 1932 में की गई और 1932 में जो है वो जेम्स चैडविक थे, उन्होंने इसकी इसकी खोज की थी। किसकी खोज की थी? न्यूट्रॉन की खोज की थी। और इसके बारे में जो पता चला कि भाई जो इलेक्ट्रॉन होता है वो ऋणावेशित होता है, जो प्रोटॉन होता है वो धनावेशित होता है, लेकिन जो ये आपका न्यूट्रॉन होता है ये अनावेशित होता है, यानी इस पर कोई आवेश नहीं होता, यानी कि ना इसमें पॉजिटिव आवेश होता है, ना ये धनात्मक होता है, ना ऋणात्मक होता है, ये अनावेशित होता है, इसमें कोई भी अन, अन, आवेश नहीं होता है। साथ ही साथ द्रव्यमान में प्रोटॉन के बराबर, ठीक है, प्रोटॉन के बराबर होता है, द्रव्यमान में किसके बराबर होता है? प्रोटॉन के बराबर होता है, ठीक है, बराबर होता है। और ये भी कहां मौजूद होता है? याद रखिएगा ये भी नाभिक में मौजूद होता है। तो याद रखिएगा नाभिक में, ठीक है, अब देखिए चार, एक नाभिक हो गया, नाभिक हो गया। अब इस नाभिक में मौजूद होते हैं तो अब परमाणु की संरचना और स्पष्ट हो जाएगी। नाभिक जो है वो नाभिक के अंदर प्रोटॉन होंगे और साथ ही साथ न्यूट्रॉन होंगे, ठीक है, और इसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन। अब ये जो परमाणु की संरचना यानी परमाणु दिखता कैसे, वो कुछ इस तरीके से दिखता है, ये माना गया कि एक नाभिक होगा जिसके अंदर प्रोटॉन होगा, परमाणु कण होगा, न्यूट्रॉन होगा, और इसके चारों तरफ जो नियत कक्षा है उसी नियत कक्षा के अंदर जो है वो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं। तो होप कि आपको स्पष्ट हो गई होगी बात कि आखिर परमाणु की संरचना किस तरीके से होती है, ठीक है। अब इन सब चीजों के बारे में जानने के बाद आ जाती है एक, एक आपके इस NCERT में दी गई है संयोजकता क्या होती है, संयोजकता। तो देखिए भाई एक चीज समझिएगा, इसको थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, इसमें इन्होंने बहुत स्पष्ट रूप से नहीं दिया है लेकिन आपको समझना पड़ेगा। तो माना यह जाता है कि जैसे ये नाभिक हो गया, ठीक है, और फिर नाभिक के चारों तरफ जो है वो इलेक्ट्रॉन जो है परमाणु के नाभिक के चारों तरफ जो है वो इलेक्ट्रॉन जो है चक्कर लगा रहे हैं। अब मान लीजिए कि ये चक्कर लगा रहे हैं तो इसमें तो दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, ठीक है, और इसमें आठ मैक्सिमम होने चाहिए। अब होता क्या है कि याद रखिएगा कि अगर ये अप नाभिक जो है, अप नाभिक के चारों तरफ जो ये कक्षाएं हैं, अगर ये अपने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जितनी रख सकती हैं, अगर उसको पूरी तरीके से रख लेती हैं, जैसे कि पहली कक्षा में दो अधिकतम इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, दूसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, तीसरी कक्षा में अठारह होने चाहिए। तो अगर ये अधिकतम संख्या जो हो सकती है, अगर ये कंप्लीट हो जाए, ठीक है, कंप्लीट हो जाए, यानी जैसे दूसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है, मैक्सिमम अगर ये आठ इलेक्ट्रॉन मौजूद रहें, तो ऐसी कंडीशन में याद रखिएगा, ऐसी कंडीशन में ये जो परमाणु हो जाएगा, ये ये क्या हो जाएगा, ये ये आ, कह सकते हैं ये रिएक्टिव नहीं रह जाएगा, यानी कि ये जो है वो अभिक्रिया नहीं करेगा, यानी कि ये क्या हो जाएगा, सेटिस्फाई हो जाएगा। यानी कि सीधी सी बात है, इसकी दो कक्षाएँ हैं, दो कक्षाएँ हैं और दोनों कक्षाएँ जो हैं इसकी पूर्ण रूप से क्या है, भरी हुई हैं, यानी इसमें मैक्सिमम दो हो सकता है, इसमें मैक्सिमम आठ हो सकता है और इतने इलेक्ट्रॉन इसके अंदर मौजूद हैं, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में ये जो परमाणु होगा ये क्या होता है, अनरिएक्टिव हो जाएगा, यानी कि ये रिएक्शन नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि इसका पेट भरा हुआ है, यानी कि इसको रिएक्शन करने की जरूरत नहीं है, यानी कि ये एक तरीके से कह सकते हैं अक्रिय, निष्क्रिय हो जाता है, यानी कि फिर ये क्रिया नहीं करता क्योंकि इसका सेटिस्फाइड है, ठीक है। और दुनिया में, दुनिया में, पूरी दुनिया में हर एक इंसान जो है वो क्या करना चाहता है, अपने आप को सेटिस्फाई करना चाहता है, अपने आप को जो है वो बिल्कुल जैसे होता है ना कि एक स्टेबल स्टेट में ले जाना चाहता है, स्थायी अवस्था में ले जाना चाहता है, मोस्ट स्टेबल स्टेट में ले जाना चाहता है। दुनिया में हर चीज आप देखिए तो अगर ध्यान से देखेंगे तो वो अपनी स्टेबिलिटी की तलाश में भटक रही है। हम भी स्टेबिलिटी की तलाश में भटक रहे हैं। आप सोचते हैं कि हम नाइन्थ टेंथ में रहते हैं तो लोग कहते हैं कि ये बस टेंथ पास कर लो, स्टेबिलिटी मिल जाएगी, ठीक है, स्थायी हो जाओगे, बिल्कुल तुम्हारी जिंदगी फिट हो जाएगी। फिर उसके बाद तुम टेंथ कर लेते हो तो फिर लोग बताते हैं नहीं नहीं अभी तो ट्वेल्थ भी कर लो तो उससे हो जाएगी, फिर उसके बाद आप ग्रेजुएशन कर लो तो हो जाएगी, फिर आईएएस बन जाओ तो हो जाएगा, आईएएस बन जाओगे उसके बाद भी लोग कहेंगे आप शादी कर लो तो फिर सेटल हो जाओ, तुम स्थायी हो जाओगे, तुम्हारी जिंदगी जो है वो परफेक्ट हो जाएगी। शादी कर लोगे तो फिर कहेंगे बच्चे हो जाए। तो मतलब यह है कि इसी की तलाश में हम जिंदगी काट देते हैं, बाद में पता ही चलता है कि बाद में पता ये चलता है कि पता लगा कि जब लास्ट में इसी का इंतजार स्थायित्व का की तलाश करते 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 बुढ़ापा आ गया, बुढ़ापे के बाद जब मृत्यु हो गई तो मृत्यु के बाद पता चला कि भैया सबसे स्टेबल स्टेट यही है, यही पाने के चक्कर में हमने इतनी मेहनत कर डाली, सबसे स्थायी अवस्था। यानी हम कह रहे थे, याद है ना, स्टेबल हो जाओगे यार, स्टेबल हो जाओ, स्टेबल हो जाओ, स्टेबल, अब तो स्टेबल हो जाओ, लोग कहते रहते हैं। तो स्टेबिलिटी तो तभी मिलेगी जब इस दुनिया से आप छोड़ के चले जाएँगे, बिल्कुल stable, most stable, least reactive state में पहुँच जाएँगे, यानी बिल्कुल स्थायित्व की अवस्था में पहुँच जाएँगे, फिर आपको कोई हिला डुला सकेगा नहीं, आपका स्थायित्व, आप वहीं पे बिल्कुल परफेक्ट हो जाएँगे, फिर कोई आपको वहाँ पे छेड़ेगा नहीं, फिर नहीं कहेगा कि इसके आगे भी आगे बहुत कुछ करना है। तो बस वही वाली बात है, दुनिया में, ब्रह्मांड में हर चीज स्थायित्व की तलाश में भटक रही है, स्थायित्व की तलाश में चीजें चल रही हैं। अगर ये इलेक्ट्रो, अगर इसकी इसके जो इसका जो ऑर्बिट है, इसकी कक्षा जो है अगर ये पूर्ण हो जाए, यानी जितने इलेक्ट्रॉन इसके अंदर होने चाहिए अगर किसी आ, किसी परमाणु के अगर उतने हो जाएँ तो ये स्थायी हो जाएगा, फिर ये रिएक्ट किसी से नहीं करेगा, किसी से अभिक्रिया नहीं करेगा। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। बहुत ज्यादातर जो परमाणु होते हैं वो स्थायी इस, इस तरीके की कंडीशन उनकी पाई नहीं जाती, यानी उनके में उनके जो बाह्य कक्षा होती है वो पूरी तरीके से भरी होती नहीं है। जैसे मान लीजिए कि सोडियम है, ठीक है, सोडियम है, सोडियम का जो है वो इलेक्ट्रॉन जो उसके बाहरी भाग में, बाहरी भाग में क्या होता है मामला कि जैसे ग्यारह, ग्यारह इलेक्ट्रॉन इसके पास हैं, तो दो पहले में भर गए, दूसरे वाले जो ऑर्बिट कक्षा है उसमें आठ भर गए और तीसरे वाले में एक हो गया। तो अगर ये एक जो है, ठीक है, अब ये जो एक इसका एक्स्ट्रा आ गया, इसकी वजह से इसको स्थायित्व नहीं मिल पा रहा है। अब इसको या तो ये अठारह हो जाए, ठीक है, अठारह तीसरी कक्षा में या तो अठारह हो जाए या कम से कम आठ तो हो ही जाए जिससे इसको स्थायित्व मिल जाए। लेकिन यही जो एक इलेक्ट्रॉन इसके पास बढ़ गया तो वही होता है, कुछ लोगों के पास बहुत ज्यादा पैसा हो जाए तब भी उनको स्थायित्व नहीं है, उनको हमेशा इसी बात का डर है कहीं कुछ आ, कोई लूट के ना चला जाए, और जिसके पास नहीं है वो तो स्थायी है ही नहीं, सीधी सी बात है। तो यहीं पर मामला क्या हो गया, इसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन हो गया, अगर ये इलेक्ट्रॉन ना होता तो स्थायित्व की इसको स्थायित्व मिल जाता, ये स्टेबल हो जाता। इसी तरीके से क्लोरीन की बात की जाए तो क्लोरीन के अंदर मान लीजिए सत्रह इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, सत्रह इलेक्ट्रॉन है, तो इसमें जो है पहली कक्षा में दो, दूसरी कक्षा में आठ और तीसरी कक्षा में सात हो जाएँगे, तो कम से कम आठ हो जाए तो मैंने बताया था कि स्थायित्व तो मिल जाएगा, ठीक है, स्थायित्व तो ये जो है इसको एक चाहिए, यानी सात से तीसरी कक्षा में अपने को सेटिस्फाई करने के कम से कम एक चाहिए, वैसे तो अठारह होने चाहिए, लेकिन अपने को स्थायित्व बनाने के लिए अगर आठ हो जाए तो वो उसको स्थायित्व मिल जाएगा कम से कम, ठीक है। तो इसको आठ चाहिए, तो ये एक की तलाश में है कि एक इसको मिल जाए, इसको स्थायित्व मिल जाए, बात समझ में आ रही है। तो मतलब यहां पर यह है कि ये भी स्टेबल नहीं है, क्लोरीन भी स्टेबल नहीं है, यानी स्थायित्व नहीं मिला है, सोडियम को भी स्थायित्व नहीं मिला हुआ है, ये दोनों जो है अस्थायी रूप में टहल रहे हैं, टहल रहे हैं, टहल रहे हैं। तो ये चाहता क्या है, सोडियम क्या चाहेगा कि जल्दी से मैं स्टेबल स्टेट में पहुंच जाऊं, जल्दी से स्थायित्व की अवस्था में पहुंच जाऊं, जल्दी से। और इसकी स्थायित्व कब मिलेगा, जब मैंने बताया कि इसकी, इसके जो है बाहरी भाग में जो है वो आठ इलेक्ट्रॉन कम से कम हो जाए, इसके बाहरी भाग में आठ इलेक्ट्रॉन कम से कम हो जाए ऐसे कंडीशन में, लेकिन सात इलेक्ट्रॉन इसको जरूरत है। अब ये सात इलेक्ट्रॉन तो कोई इसको देगा नहीं कि ले लो भैया हमसे ले लो और हमसे स्थायित्व पा लो, इतना तो कोई दे, दे, देने वाला है नहीं, सीधी सी बात है। तो ऐसी कंडीशन में ये एक तरीके से स्थायित्व प्राप्त कर सकता है अगर ये एक इलेक्ट्रॉन को किसी को दे दे, त्याग कर दे, ठीक है। अगर ये त्याग कर देता है तो इसकी ये ऑर्बिट, ये कक्षा समाप्त हो जाएगी और सिर्फ यही वाली ऑर्बिट बचेगी, यानी कि दो दूसरी ऑर्बिट बचेगी और दूसरी ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन पहले से ही है, तो मामला क्या हो जाएगा, स्थायित्व वाला मामला बन जाएगा, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब यहां पर क्लोरीन की बात की जाए तो क्लोरीन में क्या है, दो, आठ और सात का मामला है, ठीक है। अब ये जो है सात किसी को दे, अच्छी बात नहीं है ना, मतलब सीधी सी बात है, अगर दो लोग चॉकलेट खाने के लिए मिल रहे हैं तो अगर आठ रुपए की चॉकलेट है तो आठ रुपए की चॉकलेट है, मेरे पास सात रुपए हैं और एक रुपए किसी दूसरे के पास है, तो तो बात तो यहाँ पर इसी तरह बनेगी कि वो एक रुपए मुझे दे दे, बाद में मैं उससे शेयर कर लूँगा, भाई ठीक है तुमने एक रुपए का मुझे सपोर्ट किया, मैं तुम्हें दे दूँ, तभी तो मामला बनेगा। ऐसा तो है नहीं कि मैं सात रुपए उसको दे दूँगा, भाई चॉकलेट मुझे भी खानी है उसे भी खानी है, लेकिन सात रुपए मेरे पास है और एक रुपए उसके पास है तो मैं पूरा सात का सात उसको दे दूँ, ये तो भाई दिमाग में बात नहीं बनती है। हाँ वो एक रुपए मुझे दे दे, फिर बाद में हमारी दोस्ती हो जाए, हम उसको आधी चॉकलेट या पूरी चॉकलेट का मजा दे दें, वो अलग बात है। तो यहाँ पर मामला यहाँ पर यह हो रहा है कि क्लोरीन जो है उसके पास सात इलेक्ट्रॉन, इसको स्थायित्व के लिए चाहिए एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में क्या करेगा ये, ऐसी कंडीशन में ये सोच रहा होगा कोई एक दे दे मेरा, मेरा काम हो जाए, ठीक है, मेरा काम हो जाए, मेरा, मेरा आठ वाला जो है ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए और मैं सेटिस्फाई हो जाऊँ, स्थायी हो जाऊँ, ठीक है, ये भी स्थायित्व की तलाश में है। इसके पास एक एक्स्ट्रा है, ये भी स्थायित्व की तलाश में है, ठीक है, ये किसी को दे, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि ये किसी को दे दे तो ये स्थायित्व पा जाए, वो किसी से एक ले ले ये स्थायित्व पा जाए, दोनों स्थायित्व पा जाए, तो दोनों मिल जाते हैं कहीं पर। अब जब दोनों मिल जाते हैं तो क्या होता है कि सोडियम जो है इसको, ठीक है, सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन जो एक्स्ट्रा होता है क्लोरीन को दे देता है और क्लोरीन जो है उसका एक इलेक्ट्रॉन लेकर अपने ऑक्टेट को कंप्लीट कर है, सात से आठ हो जाता है। इस तरीके से इसको भी स्थायित्व मिल गया, इसको भी स्थायित्व मिल गया और ऐसी कंडीशन में दोनों की दोस्ती हो गई और एक कंपाउंड बन गया जिसका नाम था NaCl, यानी कि नमक जो है वो कंपाउंड बन गया। तो दुनिया में जितने भी, याद रखिएगा बड़े मजेदार चीज है कि दुनिया में जितने भी जितने भी कह सकते हैं यौगिक बन रहे हैं, जितने भी परमाणु मिलकर जो है अणु का निर्माण कर रहे हैं या यौगिक का निर्माण कर रहे हैं, वो इसी स्थायित्व की तलाश में कर रहे हैं। कहीं पर इलेक्ट्रॉन लेना लिया जाता है, कहीं पर इलेक्ट्रॉन दिया जाता है और कहीं कहीं पर तो इलेक्ट्रॉन शेयर किया जाता है। मतलब मैं भाई सीधी सी बात है, चार इलेक्ट्रॉन मेरे पास भी हैं, चार तुम्हारे पास भी हैं, तो ऐसी कंडीशन में भाई हम हम दे नहीं सकते क्योंकि भाई चार मुझे, मतलब अगर मेरे पास चार रुपए हैं और चार रुपए मेरे दोस्त के पास भी हैं, तो ऐसी कंडीशन में ना मैं देना चाहूँगा ना वो देना चाहेगा, दोनों चॉकलेट खाना चाहेंगे। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि कुछ जगहों पर क्या किया जाता है, शेयरिंग की जाती है। शेयरिंग का मतलब चार तुम दो चार हम, और मिलकर जो है चॉकलेट खाएँगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे है सोडियम ने यहाँ पे तो ये सिर्फ दे ही सकता था, इसके पास ले, साथ लेने की क्षमता नहीं थी, उसको वो ले सकता था क्योंकि साथ ये भी देना पसंद नहीं करेगा। तो यहाँ पर सोडियम ने इसको दे दिया, इसने ले लिया और दिन दोनों में क्या हो गया, दोस्ती हो गई और एक कंपाउंड बन गया NaCl। लेकिन इसी जगह पर कार्बन की बात की जाए तो कार्बन जो है वो आपस में चार चार इलेक्ट्रॉन, उसमें उसके जो बाहरी कक्षा होती है उसमें चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, और उसको चाहिए होते हैं चार। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, चार चार इलेक्ट्रॉन, दो कार्बन के एटम आपस में मिलकर चार चार इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके अपने ऑक्टेट को कंप्लीट करने की कोशिश कर देते हैं, करेंगे, या फिर हाइड्रोजन के साथ ऐड करें, मतलब इसी तरीके से। तो मतलब ये है, मोटा मोटी बात यहां पे समझनी है कि दुनिया में जितने भी पदार्थ हैं, जितने भी atoms हैं, परमाणु हैं, ठीक है, परमाणु है, अपनी स्थायित्व की तलाश में रहते हैं, स्थायी बनना चाहते हैं, और स्थायी के लिए उनका ऑक्टेट यानी कि जो बाहरी कक्षा है वो क्या होनी चाहिए, पूर्ण होनी चाहिए, ठीक है, पूर्ण होनी चाहिए। पूर्ण करने के लिए वो क्या करते हैं, या तो इलेक्ट्रॉन को दे देते हैं या इलेक्ट्रॉन को, जैसा आपने यहाँ पर देखा, या इलेक्ट्रॉन को ले लेते हैं, आ रही बात समझ में, इलेक्ट्रॉन को ले लेते हैं या फिर इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लेते हैं, ठीक है। इसके ये करके, देकर, लेकर, शेयर करके अपने ऑक्टेट्स को, अपनी बाहरी कक्षा को पूर्ण करते हैं और पूर्ण करके कंपाउंड्स यानी कि यौगिकों का निर्माण करते हैं। तो दुनिया में जो भी यौगिक बन रहे हैं परमाणुओं से, वो असल में स्थायित्व की तलाश में बन रहे हैं। बात समझ में आ रही है? ये मोटी मोटी ये एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू से मैं एक सामान्य विज्ञान की मैं बात करूँ तो उस पर, अब उसके बा, बात करूँ तो उस पर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। तो होप कि ये बात आपको समझ में आ रही होगी। तो अब यहाँ पर बात सर संयोजकता आप समझा रहे थे, ये सारी बातें आप बताने लगे, तो इसका इससे क्या रिलेशन है? संयोजकता वही होता है कि जितना इलेक्ट्रॉन दे सकने की किसी के अंदर क्षमता हो, या जितने इलेक्ट्रॉन ले सकने की क्षमता हो, ठीक है, या जितने इलेक्ट्रॉन शेयर करने की क्षमता हो, तो यही क्या होता है, किसी भी परमाणु की क्या होती है, संयोजकता कहलाती है। सिंपल, बिल्कुल स्ट्रेट बात क्या है कि किसी भी परमाणु के अंदर किसी इलेक्ट्रॉन अपने को सेटिस्फाई करने के लिए, अपने को स्टेबल बनाने के लिए जितने इलेक्ट्रॉन दे सकने की क्षमता या जितने इलेक्ट्रॉन ले सकने की क्षमता या फिर शेयर करने की जो क्षमता होती है, उसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, उस परमाणु की संयोजकता कहते हैं। तो वही बात यहाँ पर कही गई कि हम पढ़ चुके हैं कि परमाणु की विभिन्न कक्षाओं या कोशों में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार व्यवस्थित होते हैं। किसी परमाणु की सबसे बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों को संयोजकता इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। बोरबरी स्कीम से हम जानते हैं कि किसी परमाणु के बाह्यतम कक्ष के अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन रख सकता है, या देखा गया है कि जिन तत्वों के परमाणुओं के बाह्यतम कक्ष में पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉनों से भरे होते, वही बातें जो मैंने बताई थी वही सब यहां पर बातें कही गई हैं, ठीक है, कही गई हैं। अब जैसे संयोजकता अगर देखें, लिस्ट में देखें यहां पर, तो जैसे हाइड्रोजन जो है, ठीक है, हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉनों की संख्या, हाँ, तो अब हाइड्रोजन जो है उसके पा, उसके पास सिर्फ दो आ, मतलब एक परमाणु संख्या एक होती है और इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक होती है, तो इसका सिर्फ एक ऑर्बिट बनेगा, यानी पहला ही ऑर्बिट होगा और पहले ऑर्बिट में मैक्सिमम दो होने चाहिए। अब इसके एक, इसके पास एक मौजूद है, ठीक है, एक मौजूद है और एक मौजूद है और एक की इसको और जरूरत है, क्योंकि इसकी बाहरी कक्षा यही वाली है, पहली वाली है, और पहली वाली कक्षा में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, तो इसको एक ही चाहिए। तो इसकी संयोजकता जो है ये चाहे दे चाहे ले, यानी कि ये जो है वो एक अगर पा ले या एक दे दे तो ऐसी कंडीशन में ये क्या हो जाएगा, सेटिस्फाई हो जाएगा, स्टेबल हो जाएगा, तो इसकी संयोजकता एक हो गई, ठीक है। इसी तरीके से हीलियम जो है उसके उसके पहले जो कक्षा होती है उसमें दो इलेक्ट्रॉन है, तो इसके अंदर क्या है, दो इलेक्ट्रॉन है। अब दो इलेक्ट्रॉन है और दो ही इलेक्ट्रॉन इसमें मैक्सिमम हो सकते हैं, इसका मतलब इसकी संयोजकता जीरो है, यानी इसको ये पूरी तरीके से सेटिस्फाई है, पूरी तरीके से ये स्टेबल है, ठीक है, स्टेबल है मतलब पूरी तरीके से वो सेटिस्फाई है। लिथियम जो है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या तीन होती है, ठीक है, तीन होती है, तो इसका मतलब ये हुआ कि पहली कक्षा में, ठीक है, पहली कक्षा में दो हो गए, दूसरी कक्षा में एक मौजूद है। अब ये एक का क्या करेगा, इसको जरूरत है, अब दूसरी कक्षा में तो मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं ना, तो इसको सात चाहिए, लेकिन सात की सात कोई देगा नहीं, तो ये एक किसी परित्याग कर दे, किसी को दे दे तो ये सेटिस्फाई हो जाएगा। एक अगर किसी को दे दे तो ये कक्षा खत्म हो जाएगी, दूसरी क, पहली कक्षा बचेगी और पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन पहले से मौजूद है। तो इसका मतलब ये है कि ये एक देने की क्षमता रखता है, और देने, मैंने क्या बताया कि जितने इलेक्ट्रॉन देने की क्षमता होगी वो या लेने की क्षमता होगी वही संयोजकता, तो इसकी इलेक्ट्रॉन एक देने की क्षमता है तो इसकी एक संयोजकता हो गई, संयोजकता हो गई। बेरिलियम की देख लीजिए, इसकी दो संयोजक, मतलब इसी तरीके से आप जो है वो सारे के सारे बेरिलियम है, कार्बन है, कार्बन की मैंने आपको क्या बताया था, इसकी संयोजकता चार होती है क्योंकि इसके बाहरी जो उसमें होते हैं चार इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये चार या तो दे सकता है या ले सकता है, शेयर कर सकता है, तो इसकी जो संयोजकता है वो चार हो गई। तो बात समझ में आ रही होगी कि मतलब जितने इलेक्ट्रॉन देकर या लेकर या साझा करके वो सेटिस्फाई हो जाए, वो स्टेबल बन जाए, ठीक है, या कंपाउंड बना ले, ठीक है, तो उसे वही उसकी संयोजकता कहलाती है, ठीक है। तो यहां पर संयोजकता आपको बात क्लियर हो गई होगी कि किस तरीके से मामला चल रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीजें। अब एक चीज आती है परमाणु संख्या। अब इसमें इस चैप्टर के अंदर परमाणु संख्या के बारे में बात बताया, तो मैं यहीं पर सारी चीजें आपको क्लियर कर दूं कि जैसे मान लीजिए कि ये एक एटम है, कोई भी एटम है, तो आपने बहुत सिंपल भाषा में बता दूंगा, आपने एटम देख, देखा होगा, कोई भी एटम देखा तो उसके जो ऊपरी तरफ यहां पर जो लिखा होता है और यहां पे कुछ चीजें लिखी होती हैं। जैसे आपने जैसे सोडियम देखा होगा तो सोडियम में 11 नीचे लिखा होता है, 23 यहां पर लिखा होता है। तो ये जो नीचे की तरफ लगा लिखा होता है ये कहलाता है परमाणु संख्या कहलाती है। ये क्या कहलाती है? परमाणु संख्या कहलाती है, ठीक है, परमाणु संख्या कहलाती है, ये परमाणु संख्या कहलाती है, ठीक है। और ये जो आपके ऊपर की तरफ, ठीक है, परमाणु संख्या को Z से डिनोट करते हैं, और उसके बाद यहां पर आप लोग ये वाला जो आप दिखाई पड़ रहा है, यहां पर ऊपरी तरफ जो चीजें दिखाई पड़ती हैं, ये ये इसकी द्रव्यमान संख्या कहलाती है, द्रव्यमान संख्या कहलाती है, ठीक है, याद रखिएगा द्रव्यमान संख्या कहलाती है। अब समझिए इस बात को कि होता क्या है, एक और चीज आप समझ लीजिए अच्छे से कि याद रखिएगा ये जो परमाणु संख्या होती है, ठीक है, परमाणु संख्या होती है, वो परमाणु संख्या जैसे ये नीचे की तरफ जो लिखा होता है वो परमाणु संख्या होती है। अब ये जो परमाणु संख्या होती है, अगर यहां पर मान लीजिए कि 11 लिखा हुआ है तो 11 इसकी परमाणु संख्या हुई। परमाणु संख्या नाभिक में जितने प्रोटॉन होते हैं वो प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होती है। यानी परमाणु संख्या क्या बताती है कि नाभिक में, ये है ना, आपको बताया था भी कि ये नाभिक होता है, नाभिक में प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं, और इसके चारों तरफ जो है वो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते रहते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, यही तो। तो नाभिक में जितने प्रोटॉन होते हैं वही उसकी परमाणु संख्या कहलाती है। इसका मतलब सोडियम के अंदर अगर यहां पर 11 लिखा है, इसका मतलब इसकी इसके नाभ, सोडियम के नाभिक में प्रोटॉन की संख्या 11 है और यही इसकी परमाणु संख्या है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। तो ये एक चीज क्लियर हो गई। फिर उसके बाद यहाँ पर द्रव्यमान संख्या, द्रव्यमान संख्या जो ऊपर की तरफ लिखी रहती है, यानी ये जो 23 है ये द्रव्यमान संख्या है सोडियम की। द्रव्यमान संख्या होता है नाभिक के अंदर जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जितने होते हैं, जितने प्रोटॉन होते हैं जितने न्यूट्रॉन होते हैं, उनको मिलाकर यानी संयुक्त रूप से जो संख्या निकल कर आती है उसे द्रव्यमान संख्या बोलते हैं। यानी कि ये जो 23 लिखा हुआ है, 23 असल में आपके सोडियम के नाभिक में मौजूद प्रोटॉनों न्यूट्रॉनों की संख्या कहलाती है। तो एक बात बिल्कुल क्लियर, आपने कोई भी अगर देखा होगा, कोई भी पदार्थ देखा होगा, उसका परमाणु देखा होगा, तो उसमें सो उसके नीचे की तरफ जो लिखा होता है, लिखा होता है वो क्या होता है, परमाणु संख्या। परमाणु संख्या उसके नाभिक में मौजूद प्रोटॉनों की संख्या के बराबर होता है। और यहां पर लिखा होता है, इसे द्रव्यमान संख्या बोलते हैं। द्रव्यमान संख्या हमेशा उसके नाभिक में मौजूद प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉनों के बराबर होती है, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। तो भाई यहां अगर मान लीजिए हम सोडियम की ही बात कर लें, तो सोडियम में 11 हो गए क्या, प्रोटॉन हो गए, ठीक है, और साथ ही साथ तेईस तेईस कुल मिलाकर यानी न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन कितने हो गए, तेईस हो गए। और प्रोटॉन की संख्या आपको पहले से ही पता है कि 11 है, ठीक, तो तेईस में से 11 कर देंगे तो कितना बचेगा, 12, ठीक है, 12, 12 और 11 कितने हो जाएंगे, 3 1 2 और 2 1 1, यानी कि 12। तो इसका मतलब कि न्यूट्रॉन की संख्या क्या हो जाएगी, 12 हो जाएगी। तो सोडियम के अंदर कितने प्रोटॉन है, 11, और कितने न्यूट्रॉन है, 12, ठीक है, 12। और फिर उसके बाद ये तो मैथमेटिक्स आपने समझ ली होगी ना भाई, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन मिलाकर है 23 और न्यूट्रॉन प्रोटॉन है 11, तो 23 माइनस ग्यारह कर देंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या निकल आएगी, नहीं निकल आएगी, ठीक है। और हमेशा याद रखिएगा सर, इलेक्ट्रॉन का नंबर क्या होता है, किसी इलेक्ट्रॉन कितने नंबर में होते हैं, तो हमेशा याद रखिएगा कि जितने प्रोटॉन के नंबर होते हैं उतने ही लगभग इलेक्ट्रॉन के नंबर होते हैं, यानी कि 11 इलेक्ट्रॉन अगर प्रोटॉन है तो 11 ही इलेक्ट्रॉन भी होंगे, ठीक है, तो यह इलेक्ट्रॉन भी होंगे, तो 11, 11 प्रोटॉन 11 इलेक्ट्रॉन। अब क्योंकि इलेक्ट्रॉन का लेन देन होता रहता है, कभी दे, दे देते हैं इलेक्ट्रॉन, कभी ले लेते हैं इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या कोई स्थिर नहीं होती है। इस वजह से हम इलेक्ट्रॉन से ये नहीं कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉनों की जितनी संख्या होगी वही परमाणु संख्या होगी, ये नहीं कह सकते, क्योंकि इलेक्ट्रॉन तो दिए भी जा रहे हैं, लिए भी जा रहे हैं, ठीक है, लिए साझा भी किए जा रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन में ये स्थायी नहीं होती। इसी वजह से हम इसको काउंट ये नहीं कह सकते हैं कि जो परमाणु संख्या होती है वो इलेक्ट्रॉनों के बराबर होती है। हाँ आ, आ, होती है। हाँ, प्रोटॉन जो है वो फिक्स होता है, उसके नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या फिक्स होती है, तो ऐसी कंडीशन में हम प्रोटॉनों की संख्या को ही परमाणु संख्या के से हम व्यक्त करते हैं, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो बात यहां पर आ गई। तो अब यहां पर चीज चीज यहां पे परमाणु संख्या भी आपको स्पष्ट हो गई होगी और साथ ही साथ द्रव्यमान संख्या भी आपको स्पष्ट हो गई होगी। अब अब ऐसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग देख सकते हैं कि जैसे कार्बन है तो कार्बन में हमेशा ऐसे लिखा होगा आपको, जब भी कार्बन देखेंगे तो कार्बन अगर ऐसे दिखा है तो इससे क्या पता चल रहा है, ये एटॉमिक नंबर है, ठीक है, एटॉमिक नंबर है, यानी द्रव्य आपका वो परमाणु संख्या है। तो परमाणु संख्या परमाणु संख्या किसके बराबर हो गई? प्रोटॉन के बराबर। तो प्रोटॉन इसके अंदर कितने हैं? छह हैं। और मैंने बताया था जितने प्रोटॉन उतने ही इलेक्ट्रॉन भी होते हैं, छह, ठीक है, छह हो गए। और यहाँ पर क्या बताया गया कि बारह बा, ये क्या हो गया? ये प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन है, ठीक है। तो बारह प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन बारह है और छह जो है वो प्रोटॉन है, तो माइनस कर दीजिए, यानी छह, यानी कि न्यूट्रॉन भी इसके अंदर कितने हो गए? छह हो गए। तो इस तरीके से आप किसी भी चीज का निकाल सकते हो। तो द्रव्यमान संख्या क्या होती है, परमाणु संख्या क्या होती है, ये आपको मुझे लगता है स्पष्ट हो गया होगा, ठीक है। अब एक बात आती है समस्थानिक क्या होते हैं। समस्थानिक, समस्थानिक देखिए प्रकृति में, ठीक है, प्रकृति में किसी भी पदार्थ के विभिन्न रूप पाए जा सकते हैं, ठीक है, विभिन्न रूप पाए जा सकते हैं। तो असल में होता क्या है कि किसी पदार्थ के जो परमाणु होते हैं, अगर परमाणु होते हैं, अगर उनका परमाणु संख्या जो होती है, ठीक है, परमाणु संख्या समान है, परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या जो है वो समान है, लेकिन द्रव्यमान संख्या जो है वो अलग-अलग होती है, ठीक है, तो उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, समस्थानिक के नाम से जानते हैं, समस्थानिक के नाम से जानते हैं। तो हमेशा याद रखिएगा कि इस दुनिया में, इस ब्रह्मांड में जो है वो किसी भी परमाणु के अलग-अलग जो है वो टाइप पाए जाते हैं। इस तरह सिंपल भाषा में मैं बता रहा हूँ, अलग-अलग प्रकार पाए जाते हैं, जिनकी, जिनमें परमाणु संख्या जो है वो क्या होती है, समान होती है, ठीक है, यानी कि वो जो पदार्थ, जो परमाणु पाए जाएंगे उनकी परमाणु संख्या समान होगी, लेकिन द्रव्यमान संख्या क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है। तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, समस्थानिक कहते हैं। जैसे कि क्लोरीन है, प्रकृति में क्लोरीन सत्रह, ठीक है, प्रकृति में क्लोरीन सत्रह पाई जाएगी, ठीक है, क्लोरीन सत्रह दूसरी भी पाई जाएगी, लेकिन इसकी परमाणु, परमाणु जो द्रव्यमान संख्या है वो अलग-अलग होगी। जैसे कि पैंतीस एक क्लोरीन पाई जाएगी जिसकी द्रव्यमान संख्या जो है वो पैंतीस होगी, और दूसरी क्लोरीन प्रकृति में पाई जाएगी जिसकी द्रव्यमान संख्या सैंतीस होगी, लेकिन परमाणु संख्या जो है वो समान होगी। तो ये जो क्लोरीन है इसके ये दोनों एक दूसरे के आइसोटोप कहलाएंगे या समस्थानिक कहलाएंगे। बात स्पष्ट हो जा रही है। जैसे हाइड्रोजन है, ठीक है, हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन में वन एच वन हाइड्रोजन भी पाया जाता है, वन एच टू भी पाया जाता है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, ये तीन नाम होते हैं अलग अलग, ये तीन तरीके के समस्थानिक पाए जाते हैं, ठीक है, समस्थानिक पाए जाते हैं। हाइड्रोजन यानी कि परमाणु जो संख्या है, परमाणु जो क्रमांक या परमाणु संख्या जो है वो समान है, ठीक है, परमाणु संख्या जो है वो समान है, लेकिन द्रव्यमान संख्या जो है वो डिफरेंट है, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन के एक दूसरे के समस्थानिक कहलाएंगे, हाइड्रोजन के समस्थानिक, जिसे प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम के नाम से जाना जाता है। तो क्या मैंने बताया, यही बात यहां पर भी स्पष्ट रूप से लिखी होगी।
कि प्रकृति में कुछ तत्वों के परमाणुओं की पहचान की गई है जिनके परमाणु संख्या क्या होती है, समान, लेकिन द्रव्यमान संख्या अलग अलग होती है। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन परमाणु को लें, इसके तीन परमाणु species one H one one H two जो मैंने आपको बताया वो हैं। तो ये सब क्या कहलाते हैं, समस्थानिक कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं, समस्थानिक कहलाते हैं। तो इस तरह से हम लोग बात करें तो एक ही तत्व के परमाणु जिनकी परमाणु संख्या समान लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न होती है, उन्हें हम क्या बोलते हैं, समस्थानिक कहते हैं। उदाहरण के रूप में हाइड्रोजन के हो गए, क्लोरीन का उदाहरण दिया हुआ है, इसी तरह से कार्बन के होते हैं, कार्बन 12 होता है, कार्बन 14 होता है, कार्बन 12 भी होता है, यानी कि उसका द्रव्य एक कार्बन होता है जिसके परमाणु संख्या तो परमाणु संख्या तो समान होगी, द्रव्यमान परमाणु संख्या 6 ही होगी कार्बन की, ठीक है, लेकिन द्रव्यमान संख्या एक की 12 होगी और एक की 14 होगी, ठीक है, द्रव्यमान संख्या, तो वो भी एक दूसरे के क्या होते हैं, आइसोटोप या समस्थानिक कहलाते हैं। समस्थानिकों का बड़ा प्रयोग होता है, तो समस्थानिकों का जो प्रयोग होता है वो होता है यूरेनियम, कई प्रयोग है जो कि आपकी NCERT में दिया हुआ है, वैसे बहुत सारे प्रयोग हैं लेकिन जो आपकी NCERT में दिए हुए हैं हम लोग NCERT तक ही फोकस रहते हैं। तो यूरेनियम के एक समस्थानिक का उपयोग जो है परमाणु भट्टी एटॉमिक रिएक्टर में ईंधन के रूप में किया जाता है। यूरेनियम 235, ठीक है, यूरेनियम 235, यूरेनियम 233 और यूरेनियम 238, ये तीन तरीके के यूरेनियम पाए जाते हैं प्रकृति में, जिस यूरेनियम 235 मुख्यतः यूरेनियम 235 का उपयोग जो है वो किसमें किया जाता है, हमारे परमाणु रिएक्टर में किया जाता है बिजली पैदा करने के लिए। कैंसर के उपचार में कोबाल्ट के समस्थानिक का उपयोग किया जाता है। घेंगा रोग के इलाज में आयोडीन के समस्थानिक का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो इनका बहुत ज्यादा इन समस्थानिकों का काफी प्रयोग होता है, काफी रेडियो एक्टिव टाइप के कुछ समस्थानिक पाए जाते हैं जिनका उपयोग किया जाता है। दूसरा आ जाता है समभारिक क्या होता है, तो याद रखिएगा अगर दो तत्व हैं जिनकी परमाणु संख्या तो अलग अलग है, परमाणु संख्या अलग अलग, उसी का उल्टा सम समस्थानिक का उल्टा होता है समभारिक, यानी परमाणु संख्या तो अलग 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 है लेकिन द्रव्यमान संख्या जो है वो बराबर है, द्रव्यमान संख्या बराबर है, तो उसे क्या बोलते हैं, समभारी कहते हैं, यानी कि उनका भार यानी कि द्रव्यमान संख्या है जो है वो समान होती है, तो उन्हें समभारिक कहते हैं। जैसे कैल्शियम की परमाणु संख्या 20 है और आर्गन की परमाणु संख्या 18 है, ठीक है, लेकिन इन दोनों क्या परमाणु के प्रोटॉनों की संख्या भिन्न भिन्न है, लेकिन दोनों तत्वों की द्रव्यमान संख्या 40 है, यानी कि आपके ऑर्गन की और आपके कैल्शियम की जो द्रव्यमान संख्या है 40 है, तो ये दोनों तत्व क्या कहलाएंगे, एक दूसरे के समभारिक कहलाएंगे, यानी कि ये समभारी हैं, यानी इन दोनों का द्रव्यमान संख्या समान है लेकिन परमाणु संख्या डिफरेंट है, तो ये समभारी कहलाते हैं। तो उसका उदाहरण क्या हो गया, आपका कैल्शियम और आपका ऑर्गन हो गया, ठीक है, ऑर्गन हो गया। तो यही चीज, ये समभारिक होते हैं, इसे समभारिक कहा जाता है। तो होप कि ये जो Chapter है बहुत अच्छी तरीके से आप लोगों को आ गया होगा, ठीक है। मैंने जितनी भी कम टाइम में जितनी डिटेल में इसको डिस्कस करने डिस्कस हम कर सकते हैं उसको करने की कोशिश की। ये सामान्य विज्ञान के चैप्टर हैं, इनको सामान्य तरीके से आपको देखना है, बहुत डीप में नहीं जाना है, लेकिन जितना NCERT में दिया गया है उसको लाइन बाय लाइन मैंने इसमें कंप्लीट करने की कोशिश की। होप कि आप लोगों को बहुत ही शानदार तरीके से आया होगा, ठीक है। आगे हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं। Thank you so much, may God bless you all.